Welcome back to the class. दोस्तों, आज की क्लास में हम लोग करने वाले हैं फिर से हंड्रेड क्वेश्चन, जो कि ये आपका मॉडल सेट है। मॉडल सेट it means आपको हंड्रेड क्वेश्चन जो मैं करवाने जा रहा हूँ, इसमें आपकी ग्रामर भी है, आपकी लिटरेचर भी है, स्टोरी ऑफ इंग्लिश भी, ये तीनों सेक्शन में कवर अप करवा रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको एक से साठ तक जो क्वेश्चन ले रहा हूँ वो ग्रामर का क्वेश्चन है। Then after sixty one to onwards आपकी लिटरेचर की क्वेश्चंस देखने को मिलेगी। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, he is blind dash one eye, वह एक आंख से अंधा। ये आपका प्रीपोजिशन का क्वेश्चन है कि वह एक आंख से अंधा है। तो यहाँ पे बहुत लोग ऐसे अलग-अलग आप ऑप्शंस लगाते हो, लेकिन मैं जो भी वीडियोस कराता हूँ आप उसे देखो। और मैं ऐसे पांच सेट आपके साथ करने वाला हूँ और पांच सेट से बाहर आपके एक भी क्वेश्चंस नहीं पूछे जाएंगे, चाहे वो आपका लिटरेचर हो या ग्रामर हो। तो he is blind हमेशा याद रखेंगे इन वन आई होता है, वह एक आंख से अंधा है। तो थोड़ा बोलने में आपको अजीब सा फील हो रहा है, लेकिन यही सेंटेंस है ये, he is blind in one eye. The cat jumped dash the chair, बिल्ली कूद गई, कहाँ पे कूद गई? चेयर पे। एक और याद रखना, जब आप किसी सतह पे आप स्पर्श कर रहे होते हो तो आप वहाँ पे ऑन का यूज़ करते हो, लेकिन आप जब किसी सतह पर आप गति करते हुए उसके ऊपर जाते हो तो आप उस समय में ऑन नहीं अपॉन का यूज़ करते हो। अब जैसे कि मैं कहता हूँ the pen is on the chair, pen कहाँ है? चेयर पर है। It means pen जो है और चेयर दोनों में कांटेक्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा, टच कर रहा है कि नहीं कर रहा, बिल्कुल कर रहा है। लेकिन जब मैं कहता हूँ the cat jumped dash the chair, मतलब बिल्ली कूदी, कहाँ पे कूदी? चेयर पे कूदी, मतलब वह मोशन करते हुए, गति करते हुए वह चेयर पे आ रहे। तो जब ऐसा हो तो आप हमेशा अपॉन का इस्तेमाल करेंगे। The work was done dash haste, जो काम जो किया गया वह जल्दीबाजी में की गई। हेस्ट का मतलब था जल्दीबाजी, तो हेस्ट के साथ अब जब भी आएगा तो उसके साथ आप इनका प्रयोग करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसके साथ मैं आपको एक और रूल बता देता हूँ। जब भी कभी आपको लिस्ट शब्द दिखाई दे तो उसके बाद ध्यान रखना आप हमेशा मॉडल्स शुड का प्रयोग करोगे, ये चीज़ ध्यान रखना। लिस्ट मतलब होता है कहीं ऐसा ना हो जाए। She asked what my name was, इसको आपको देखो ये इनडायरेक्ट स्पीच में लिखा हुआ है, इसको आपको डायरेक्ट स्पीच बनाना है। सबसे पहले देखोगे सी आस्क्ड लिखा हुआ है तो वो सी सेड में कन्वर्ट हो जाएगा। टोल्ड में सी सेड में सभी सही है यहाँ पे लिखा हुआ। अब यहाँ पे जैसा कि आप देख रहे हो what my name was, यहाँ पे वर्ब क्या लिखा हुआ, वाज लिखा हुआ है। जब भी ध्यान रखना इनडायरेक्ट आपको बनाना हो ना या डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाना हो तो प्रेजेंट का वर्ब हमेशा पास्ट में बदल जाता है। अब देखो वाज लिखा हुआ है ना, तो वाज ये पास्ट में है, इसको आपको जब डायरेक्ट में लाना है तो ये प्रेजेंट में बदलेगा। अगर ये डायरेक्ट में रहता और इसको आपको इनडायरेक्ट करना होता तो ये पास्ट में बदल जाता, लेकिन ये इनडायरेक्ट में लिखा हुआ है, मतलब मुझे प्रेजेंट की वर्ब चाहिए। ये वाज, ये वाज दोनों तो एलिमिनेट हो गया, कट गया। ये will future हो गया, ये भी कट गया। बचा कौन सा ऑप्शन? Is वाला, यही प्रेजेंट है ना इसका वर्ब। तो she said what is your name. Question number five, India is dash large country, Bharat एक बड़ा देश है। तो ये भारत ही एक बड़ा देश नहीं है, जब आपको बहुतों में से एक को चुनना हो तो हमेशा आर्टिकल ए ना तो आर्टिकल एन का प्रयोग करोगे।
एक चीज़ का ध्यान रखिए, आप कभी भी आर्टिकल जो है आप यहाँ पे लेटर को देख के ना लगाए, साउंड को देख के लगाए। जैसे आप बोलते हो India is a large country, तो लॉ का साउंड देता है, लॉ एक व्यंजन वर्ण है, इसीलिए उसके पहले आप ए लगाओगे। The earth dash round the sun, पृथ्वी घूमती है सूर्य की चारों ओर। अब देखो the earth ये सिंगुलर सब्जेक्ट है, सिंगुलर नाउन है। जब ये सिंगुलर नाउन है तो आपको वर्ब भी सिंगुलर चाहिए, और वर्ब को सिंगुलर बनाने के लिए आप वर्ब में एस या ई एस को ऐड कर देते हो, अर्थात हम उसे वर्ब की फिफ्थ फॉर्म कहते हैं। तो इसीलिए the earth round moves round the sun हमारा राइट ऑप्शन होगा। My friend is after all dash honest man, मेरा दोस्त आखिरकार एक ईमानदार, आखिरकार एक ईमानदार इंसान है। तो यहाँ पे क्या होगा, अभी जस्ट मैंने बताया, आप कभी भी लेटर को देख के मत लगाओ। ऑनेस्ट, ऑनेस्ट को आप जब लिखते हो तो ऐसा लिखते हो, हॉनेस्ट लिखते हो कि ऑनेस्ट लिखते हो, जाहिर सी बात है आप यही वाला कहोगे, ऑनेस्ट ऐसे लिखते, ओ का साउंड देता है, इसीलिए इसके पहले आप आर्टिकल एन लगाओगे। माई स्पेक्टिकल्स डैश ब्रोकन, मेरे चश्मे टूट गए। देखो स्पेक्टिकल्स यहाँ पे लिखा हुआ है स्पेक्टिकल्स, ये प्लूरल है, बहुवचन है, इसीलिए इसके साथ प्लूरल वर्ब चाहिए, इसीलिए इज हट जाएगा, आर और वर। एक चीज़ यहाँ पे तो देखो माई स्पेक्टिकल्स इज हटा दिए, सॉरी एक चीज़ दिख रहा है यहाँ पे, स्पेक्टिकल्स आर ब्रोकन भी कह सकते हो और my spectacles were broken. Options में थोड़ा सा एलिमिनेट करना मुझे पड़ता। जब भी कोई ऐसा चीज़ जिसे आप जोड़ा में यूज़ करते हो, जैसे स्पेक्टिकल्स है, टोंग्स है, चिमटा जिसे कहते हो, पैंट्स है, सीजर्स है, ये सारे जो भी होते हैं हमेशा प्लूरल की तरह यूज़ होते हैं। तो यहाँ पे आप आर भी लगाओ तो भी सही है और वर्ड लगाओ तो भी सही है। कभी चश्मा कोई ऐसा होता है कि एक आँख में पहनेगा दूसरा आँख नहीं पहनेगा, दोनों में पहनना पड़ेगा, इसलिए इसके साथ प्लूरल वर्ब का इस्तेमाल करेंगे। ये मैंने ऐसे ऑप्शंस रख दिए हैं बाय मिस्टेक, एग्जाम में आपको ऐसा देखने को नहीं मिलेगा। Neither of us dash going to Patna, हम लोगों में से कोई भी पटना नहीं जा रहा है। एक यहाँ पे एक रूल याद रखना, आपको पांच वर्ड में बता रहा हूँ, ईच, एवरी, अब भी अपनी नोटबुक पे लिखा करो, ईच, एवरी, ईदर, नीदर या नाइदर भी इसको बोलते हैं, ठीक है ना। इसके अलावा एनी और नन, ये आपको छः वर्ड कहीं भी दिख जाए आप गांठ बांध लो, हमेशा उसके साथ सिंगुलर वर्ब लगता है। देखो आर प्लूरल है, कट गया। Can, neither of us can going to Patna, can, will और वुड, ये तीनों मॉडल्स और मॉडल्स का वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है और यहाँ पे वर्ब की फोर्थ फॉर्म लगी हुई है। जाहिर सी बात है इज एम आर या वॉज वर आएगा, इसीलिए राइट ऑप्शन क्या होगा, is going to Patna. I hope आपको समझ आ रहा होगा। Number ten, one of the boys dash rewarded, उन सभी लड़कों में से एक को रिवॉर्ड दिया गया, पुरस्कृत किया गया। देखो तो कितने लड़के को पुरस्कृत किया गया, एक को केवल किया गया ना, इसलिए सिंगुलर वर्ब लगाएंगे। आर प्लूरल है, will future है, वुड भी फ्यूचर है, और देखो ये दोनों के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आनी चाहिए, यहाँ पे रिवॉर्डेड वर्ब की थर्ड फॉर्म है, इसीलिए राइट ऑप्शन वॉज रिवॉर्डेड होगा। और जब भी आप हेल्पिंग वर्ब के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ करते हो तो इसे हम कहते हैं पैसिव वॉइस।
Question number eleven, the teacher agree dash my proposal. Teacher जो है सहमत है मेरे प्रस्ताव से। माई देखो, माई क्या होता है, पॉजेसिव प्रोनाउन होता है, सॉरी पॉजेसिव एडजेक्टिव होता है। इसके बाद हमेशा आपको नाउन लिखना ही पड़ेगा। तो ये प्रपोजल नाउन है। मेरे टीचर जो है सहमत है मेरे प्रपोजल से, तो यहाँ पे राइट आंसर होगा टू। देखो एग्री के साथ हमेशा टू ही नहीं, एग्री के साथ या तो आप विथ लगा सकते हो या एग्री के साथ टू लगा सकते हो। तो क्या सर जहाँ मन करेगा वहाँ विथ, जहाँ मन करेगा टू, ऐसा कुछ नहीं है। जब आप किसी इंसान से एग्री हो, किसी ह्यूमन बीइंग से एग्री हो तो आप विथ का यूज़ करो, और जब आप किसी के विचार, किसी वस्तु से अगर एग्री हो तो उस समय टू लगाओ। मैं, मेरे टीचर किससे एग्री है, मेरे प्रपोजल से एग्री है ना, मेरे से तो एग्री नहीं है। लेकिन यहीं पे लिखा रहता है the teacher agree dash me, teacher मुझसे सहमत है तो विथ मी होता। आई होप आपको क्लियर होगा। We dash pay our taxes, हम सबको अपनी टैक्स चुकानी चाहिए। चाहिए का सेंस दे रहा है ना। अब देखो यहाँ पे पे, पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है तो मस्ट, वर्ब, वर्ब के बाद वर्ब की फोर्थ फॉर्म आती तो एलिमिनेट हो गया। कैन भी हो सकता है और आर के बाद भी वर्ब की फोर्थ फॉर्म आती है, ये भी एलिमिनेट हो गया। या आप कैन लगा सकते हो, मस्ट लगा सकते हो। तो यहाँ पे कैन का यूज़ हम कब करते हैं? कैन का यूज़ आप तब करोगे जब किसी सेंटेंस को पढ़ के लगे कि इसमें पावर की बात हो रही है, एबिलिटी मतलब मानसिक योग्यता, आपकी बुद्धि की बात हो रही हो या कैपेसिटी की बात हो रही हो, तो उस समय में आप कैन का यूज़ करोगे। बट यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, हम सबको अपनी टैक्स अवश्य पे करनी चाहिए। अवश्य, अवश्य का सेंस मस्ट देता है। Choose the correct antonym of the word offensive. Offensive शब्द का एंटोनिम, एंटोनिम का मतलब होता है विपरीतार्थक। जो विपरीतार्थक शब्द जो है आपको चूज करना, इसमें से कौन सा विपरीतार्थक शब्द हो जाएगा। ऑफेंसिव का मतलब, हम्म, ऑफेंसिव का मतलब होता है आक्रामक, जो किसी के ऊपर जैसे कि वॉर करते हैं। तो यहाँ पे देखो एक्सपेंसिव मतलब महँगा होता है, ऑफेंस बिल्कुल वही वर्ड है। डिफेंसिव, इसका जो करेक्ट एंटोनिम होगा डिफेंसिव। डिफेंस का मतलब क्या होता है? अपनी सुरक्षा करना, अर्थात डिफेंसिव। ऑफेंसिव आक्रामक, डिफेंसिव सुरक्षक, तो बोलते हैं डिफेंस में मतलब सुरक्षित में, ऐसे कुछ बोलते हैं जो word. Choose the correct synonym. Synonyms मतलब होता है पर्यायवाची। एगोनी, एगोनी का शब्द जो है इसका आपको करेक्ट जो है प्रणाम ये क्या कहते हैं सिनोनिम ढूंढना है। तो इसका जो सिनोनिम है देखो यहाँ पे देखना प्लेजर, प्लेजर का मतलब क्या होता है आनंद, प्ले पेन मतलब होता है दर्द, ब्लिस का मतलब जो होता है ब्लिस, ब्लिस का मतलब होता है हर्ष, और सॉलिट्यूड का मतलब होता है एकांत। अब देखो यहाँ पे मुझे एगोनी के हिंदी नहीं पता है, एग्नी, एग्नी इसको, हम्म, हाँ ऐसा मुझे मान लो कि अगर नहीं पता है तो फिर मैं क्या करता, अभी मुझे सही, अब मुझे सही में नहीं पता तो मैं क्या करता। प्लेजर मतलब आनंद हो गया, पेन का मतलब हो गया कष्ट, ब्लिस का मतलब हो गया हर्ष, सॉलिट्यूड मतलब एकांत। अब देखो आनंद, हर्ष और दर्द, आनंद और हर्ष एक जैसा है कि नहीं है, तो ये दोनों तो हट गया, बचा क्या दर्द या एकांत। अब देखो एगोनी का वैसे मतलब होता है, मैं आपको बता दूं कष्ट होता है, तो यहाँ पे कष्ट वाला शब्द कौन सा है, पेन हो जाएगा ना। तो ऐसे करके आप एलिमिनेट भी कर सकते हो, नहीं पता होता तो।
Correct noun form of the verb agree. Agree शब्द का जो है आपको इसको नाउन फॉर्मेट क्या लिख सकते हो, तो नाउन फॉर्मेट इसका हो सकता है एग्रीमेंट, बोलते हैं ना एग्रीमेंट पे साइन करना है। Choose the correct antonym of the word always. Always का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? ऑलवेज का विपरीतार्थक शब्द होता है नेवर। फॉर एवर हमेशा के लिए, एवर कभी भी, एवर लास्टिंग जो लंबे समय तक चले। आपने सुना होगा ये वॉल्टर डिलामेरे कहते हैं ना, beauty is not ever lasting, जो सुंदरता हमेशा साथ नहीं रहती है। सही स्पेलिंग आपको चूज करना है यहाँ पे। देखो मैं आपको राइट आंसर बता देता हूँ, डिसअपियर का ये वाली स्पेलिंग सही बिल्कुल लिखी हुई है, D I S A P P E A R, disappear means गायब होना। He is a fool, he is a knave. यहाँ पे एक देखो दो सेंटेंस लिखा हुआ है, दोनों को आपको कंबाइन करना है, एक साथ जोड़ देना है। तो इसे जोड़ के क्या बनेगा, तो he is a fool, he is a knave. अब इसे जब हम जोड़ेंगे तो इस तरह से देखना, एक दो चीज़ों का ध्यान देना। He is not fool that knave, not fool that knave, पढ़ के देखो आपको अजीब लगेगा। जब भी कॉम्बिनेशन का सेंटेंस आए ना, आप उस सेंटेंस को जितना ऑप्शन है सबको पढ़ो, देखो ध्यान कुछ ना कुछ आपको ऐसा हिंट मिल जाएगा जिससे कि आप सही आंसर टिक कर पाओगे। He is knave and fool, he is, अच्छा हाँ नेव का पहले तो कुछ लोग मतलब समझ लो, नेव का मतलब होता है गुलाम, ठीक है ना, वह गुलाम है और मूर्ख है, वह ना ही मूर्ख, वह नहीं मूर्ख, वह नहीं मूर्ख बल्कि गुलाम है। He is not only a fool but also a knave, वह ना ही केवल मूर्ख है बल्कि वह एक गुलाम भी है। तो यही आपका राइट है। पढ़ने में देखो आप इंग्लिश पढ़ो तो आपको यही सही लगेगा। He is not only a fool but also a knave. We dash keep our promises, हम सबको अपना वादा हमेशा निभाना चाहिए। चाहिए का सेंस आ रहा है तो इसीलिए मैंने कहा कहा चाहिए का अगर सेंस आएगा तो मस्ट का प्रयोग करोगे। My friend said to me I am preparing some notes for you. अब ये सेंटेंस को आपको इनडायरेक्ट स्पीच में बदलना है। इनडायरेक्ट स्पीच में बदलने के कुछ नियम सुन लो, मात्र आप एक मिनट के अंदर में सारी बातें समझना। जब भी इनडायरेक्ट स्पीच में पहले तो ये देखो, अगर ये सेड लिखा हुआ है it means यहाँ पे जो टेंस है वो भी बदल जाएगा। देखो यहाँ पे सेड लिखा हुआ है और सेड के बाद टू मी लगा हुआ, ऑब्जेक्ट लिखा हुआ है। अगर ऑब्जेक्ट नहीं, अगर ऑब्जेक्ट लिखा हुआ है तो सेड आपका टोल्ड में बदलेगा। तो देखो टोल्ड यहाँ पे है, ये सेड टेल्स में तो बदला गलत हो गया, सेड सेज में बदला गलत हो गया, सेड will say में बदला गलत हो गया। अरे आंसर तो ऐसे ही मिल गया यहाँ पे, तो अब मुझे तो बताने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। तो my friend told अब मी, अगर यहाँ पे सेड और कॉमा इन्वर्टेड कॉमा स्टार्ट हो जाता तो आप सेड को सेड में ही रहने देता। अब आई, आई फर्स्ट पर्सन होता है, फर्स्ट पर्सन हमेशा सब्जेक्ट से बदलता है। सब्जेक्ट क्या है? My friend. Friend क्या होगा? लड़का की लड़की। जब आपका जेंडर क्लियर ना हो तो हमेशा मेल जेंडर को प्रायोरिटी दो। तो यहाँ पे लड़का ही लिखा। अब एम का पास्ट क्या होता है? Was preparing some notes for you. Second person, second person object से बदलता है, ऑब्जेक्ट है मी। मी का क्या बनेगा? यहाँ पे मी ही बनेगा, इसलिए right option option number A होगा।
This is one dash play, ये इस एक यहाँ पे वन एक्ट प्ले होना चाहिए था। This is a one act play. अब देखो, अब वन है, ओ एक वॉवेल साउंड है, तो वॉवेल को देख के आधी जनता इसमें एन लगाएगा, एग्जामिनर कहेगा बेटा तू रेस्ट कर ले, मैं तुम्हें एक भी नंबर नहीं दूंगा। रीज़न, क्योंकि आप वन को लिखोगे तो वो आएगा, वो एक व्यंजन वर्ण है, इसीलिए इसके पीछे क्या लगेगा, अ लग जाएगा। Choose the correct meaning of the phrase. Phrase जो है ये एक लिखा हुआ ब्रेक इनटू, इसका सही मीनिंग आपको चूज करना है। ब्रेक इनटू का मतलब होता है जबरदस्ती अंदर घुस जाना, तो इसका आंसर होगा enter by force. Number 23, he killed the tiger dash a gun. उसने मार, बाघ को मारा, क्या चीज़ से मारा, एक बंदूक से मारा। जब भी आप कोई हथियार का प्रयोग करके या कोई इंस्ट्रूमेंट का प्रयोग करके कोई काम को अंजाम देते हो तो हमेशा विथ प्रीपोजिशन का यूज़ करोगे। Sea water must be dash before you drink it. समुद्री पानी को हमेशा, देखो एक और चीज़ ध्यान रखना है यहाँ पे, बी के बाद हमेशा वर्ब का थर्ड फॉर्म, ना तो वर्ब का फोर्थ फॉर्म ही आता है। तो सी वाटर जो समुद्री पानी उसे क्या करना चाहिए, अवश्य उसे फिल्टर्ड कर देना चाहिए, तो फिल्टर्ड करेंगे हम लोग। They wear dash clothes, वे लोग पहनते कैसा कपड़ा पहनते, प्लेन क्लॉथ्स। ये प्लेन का मतलब होता है क्या, प्लेन का वो हवाई जहाज, ये प्लान तो योजना, प्लेन कुछ होता नहीं है। He has been absent dash Tuesday, वह अनुपस्थित है, कब से अनुपस्थित है, मंगलवार से अनुपस्थित है। यहाँ पे दो रूल मैं आपको समझा रहा हूँ। सबसे पहले तो देखो हैज बीन लगा हुआ है, मतलब और देखो ट्यूसडे, ट्यूसडे तो एक फिक्स दिन का नाम है कि नहीं, और जब भी कोई फिक्स दिन का नाम अगर मतलब फिक्स कहने का मतलब बिल्कुल निश्चित समय की बात हो जाए तब हमेशा सिंस का प्रयोग करो। जैसे since Monday, since 2006 to since, uh, uh, since morning ऐसे बोलते हैं। लेकिन यहीं पे रहता है he has been absent dash two days, वह कब से अनुपस्थित है, दो दिनों से। तो आप क्या लगाते हैं, for two days, for two years, for two months, for two hours, समझ रहे हो ना बातों को। तो यहाँ पे he has been absent since Tuesday right हो जाएगा। गाइस जो भी देख रहे हो अगर अच्छा लग रहा है तो लाइक करो और पूरा वीडियो अंत तक देख के भागना। चिल्ड्रेन लाइक स्वीट्स, अब इसको जो है आपको पैसिव चूज करना है, इसका पैसिव क्या हो जाएगा, ठीक है। चिल्ड्रेन लाइक स्वीट्स, ऑब्जेक्ट कौन है मेरा, स्वीट्स है। पैसिव में क्या होता है, सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट की जगह पे, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट की जगह पे हम लोग लिखते हैं। तो यहाँ पे स्वीट्स हो जाएगा मेरा सब्जेक्ट होगा। एक चीज़ ध्यान रखेंगे, पैसिव वॉइस में पहले हम सब्जेक्ट लिखते हैं जो ऑब्जेक्ट की जगह पे होता है, सब्जेक्ट के बाद हम हेल्पिंग वर्ब लिखते ही लिखते हैं, और पैसिव वॉइस में हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म हम लगाते ही लगाते हैं, प्लस बाय प्लस एजेंट, ये कभी आता भी है नहीं भी आता। मैं ये पैसिव वॉइस की क्लास में आपको डिटेल में समझा दूंगा। यहाँ पे ऑब्जेक्ट है स्वीट्स, स्वीट्स प्लूरल है, स्वीट्स में एस लगा हुआ है, प्लूरल है, इसीलिए आर लगेगा। देख पाओगे यहाँ पे बीइंग लगा हुआ है, हेल्पिंग वर्ब नहीं है, ऑप्शन एलिमिनेट हो गया। यहाँ पे देखो लाइक, लाइक वर्ब का कौन सा फॉर्म है, फर्स्ट फॉर्म है, मतलब इज एम आर ऑप्शन चाहिए था। यहाँ पे वुड भी हट गया, हैड भी हट गया, बचा कौन, sweets are liked by children, option number B right हो जाएगा। People dash to realise the plight of the Negroes, लोग आए। अच्छा कुछ अभी ये मत सोचना सर ये आप क्वेश्चन तो ये बुक का आ गया, नहीं ये ग्रामर का ही क्वेश्चन है, बस आपके बुक की लाइनिंग है।
People dash to realise, लोग आए अनुभव करने के लिए दर्द को नीग्रो की, नीग्रो जनजाति के दर्द को महसूस करने के लिए आए। तो people will come to realise हो जाएगा। क्यों? आप देखो मैंने कैसे एलिमिनेट किया, विल एक मॉडल्स है, मॉडल्स का वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती, कट हो गया। पीपल के साथ कमिंग कैसे लगा दूंगा, क्योंकि वर्ब की फोर्थ फॉर्म बिना हेल्पिंग वर्ब का तो कभी नहीं आएगा। पीपल केम टू रियलाइज, एक minute, people came to realise भी हो सकता है। अरे यहाँ पे ऑप्शन मैंने गलत टिक किया है, पीपल will come नहीं होगा क्योंकि मेरे पास सही ऑप्शन अवेलेबल है पीपल केम, केम मतलब भी टू। ये सिंपल पास्ट का सेंटेंस बन जाएगा कि लोग आए, क्या चीज़ के लिए आए, नीग्रो जनजाति के दर्द को महसूस करने के लिए आए। तो यहाँ पे देखो फ्यूचर में नहीं आएंगे, मुझे लगा ऑप्शन नहीं है, मैंने कम को ढूंढा, कम नहीं था तो मैंने will come लगा दिया, बट ऑप्शन में, बट यही सब चीज़ें आप एग्जाम में गलती मत करना। यहाँ पे राइट आंसर केम हो जाएगा। The bouquet of flowers dash faded, जो फूलों की गुलदस्ता है वो क्या हो गए, छितर बितर हो गए। फेडेड का मतलब बिखर जाना पूरी तरह से। अब यहाँ पे सब्जेक्ट कौन है, यहाँ पे कुछ लोग कहोगे सर सब्जेक्ट तो फ्लावर्स है और फ्लावर्स प्लूरल है, प्लूरल देख करके इसको प्लूरल वर्ब लगा दोगे ना तो पूरा गलत हो जाओगे। लेकिन यहाँ पे देखो ये ऑफ से जुड़ा हुआ, ऑफ जब है तो ऑफ जब भी कोई दो नाउन ऑफ से जुड़ता है तो वर्ब हमेशा पहले नाउन के अकॉर्डिंग आता है। पहला नाउन कौन है, बुके है, तो बुके के अकॉर्डिंग आप देखो बुके क्या है, सिंगुलर नाउन है, इसीलिए सिंगुलर वर्ब लगाओगे। एक ये क्वेश्चन की ऑप्शंस थोड़ी सी गलती है, मैं बता रहा हूँ क्यों गलती है। देखो यहाँ पे अब देखो यह हैव तो नहीं लगेगा क्योंकि have plural होता है, will faded तो हो न, होगा नहीं क्योंकि फेडेड थर्ड फॉर्म है, आर फेडेड भी और अच्छा है ऑप्शन है, देखो दिख गया मुझे। मुझे यहाँ पे अब क्या मैं बता रहा था, have been faded, has been faded लगाओ और यहाँ पे will faded, कोई ऑप्शन ही नहीं है। चलो दिख गया, कोई ऑप्शन नहीं है। आर तो प्लूरल है इसीलिए कट गया, विल के साथ वर्ब की first form, have bouquet singular है इसीलिए कट गया। तो राइट आंसर क्या होगा, हैज फेडेड। लेकिन इसमें थोड़ा और आपको एक वर्ड लगाना पड़ेगा, हैज बीन फेडेड। ये सेंटेंस आपका पैसिव वॉइस बन जाएगा। रीजन की बुके जो है वो फैली हुई है, ना कि बुके किसी को फैलाया है। I hope आपको ये पॉइंट क्लियर होगा। Let your diary be written regularly, तुम्हारी जो डायरी है उसे लगातार लिखते रहो। ये देखो लेट से सेंटेंस शुरू, इसको आपका एक्टिव ढूंढना है। जो सेंटेंस सुनना ध्यान से, जो जिसका पैसिव ही लेट से स्टार्ट हो, तो ये चीज़ समझ लो कि कहीं ना कहीं वो सेंटेंस किसी को एडवाइस या सॉरी एडवाइस नहीं ऑर्डर दे रहा होगा, और उस तरह के सेंटेंस जो ऑर्डर देता है वो हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से शुरू होता है। रॉट वर्ब का second form eliminate, right verb का फर्स्ट फॉर्म सही है, राइट वर्ब का फर्स्ट फॉर्म सही है, रिटन वर्ब की third form eliminate. Write my regularly, लिखो मेरा लगातार, मेरा क्या लिखोगे, तो write your diary regularly, option number C right हो जाएगा। Next question number 31, I had a donkey I wanted to sell it, मेरे पास एक गधा था मैं उसे बेचना चाहता था, वैसे मेरे पास नहीं था। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, I had a donkey to sell, मेरे पास एक गधा था बेचने को। दूसरा देखो I had a Dunki, मेरे पास एक गधा था, बट वांटेड, लेकिन मैं उसे बेचना चाहता था, लेकिन कैसे बोल दूंगा, I wanted to sell my donkey, मैं अपने गधा को बेचना चाहता था। I had a donkey and I wanted to sell it, मेरे पास एक गधा था और मैं उसे बेचना चाहता था। यही एक थर्टी वन का ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। अब ऐसे कैसे होगा, अब आपके मन में आएगा सर मेरा, मुझे तो ऑप्शन ए भी सही लग रहा है और सी भी सही लग रहा है, जाहिर सी बात है दोनों सही लग रहे होंगे और डी भी सही लग रहा है। तो ऐसे इस जगह पे जब भी कॉम्बिनेशन होता है ना तो आपको जितनी भी शब्द प्रयोग किए गए उसमें से कुछ ही शब्द को हटाते हुए आपको पुनः वह सेंटेंस को लिखना होता है। जैसा कि आप देख पाओगे और ऑप्शंस में वो शब्द हटाए जा चुके हैं। Who is known as nature lover poet, nature lover poet किसको कहते हैं? हाँ, ये क्वेश्चन बीच में गलती से आ गया है। जॉन डन को हम लोग मेटाफिजिकल पोएट कहते हैं। जॉन डन को, John Donne sweetest love I do not go लिख रखा है। Walt Whitman song of myself के पोएट हैं, इन्हें पीपल्स पोएट के नाम से हम पुकारते हैं। जॉन कीट्स और टू ऑटम के पोएट हैं, इन्हें हम रोमांटिक पोएट कहते हैं। नेक्स्ट वॉल्टर डिला मेरे एन एपिटेप के पोएट हैं और इन्हें हम चिल्ड्रंस पोएट कहते हैं। रूपर्ट ब्रुक द सोल्जर के पोएट हैं और इन्हें हम वॉर पोएट कहते हैं। अरे सर इसमें तो ऑप्शन ही नहीं आया। अरे ऑप्शन है, देखो ध्यान से, यहाँ पे जॉन कीट्स जो है और टू ऑटम को, इन्हीं को जो है हम नेचर लवर भी पोएट कहते हैं, ध्यान रखना। और टू ऑटम जिसमें ये चर्चा करते हैं पतझड़ मौसम के बारे में, अर्थात ये नेचर लवर भी पोएट है। रोमांटिक युग को कहा गया है, ना कि वो रोमांटिक थे। रोमांटिक सुन के तो ये समझ जाना नहीं कि वो रोमांटिक थे, रोमांस ज़्यादा करते थे। I hope point clear होगा। The servant was beaten dash the master, जो मालिक जो सॉरी नौकर जो था वो पीटा गया, किससे पीटा गया? मालिक के द्वारा पीटा गया। तो सर्वेंट पीटा गया, देखो यहाँ पे वॉज लगा हुआ है और वाज और वाज का वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी हुई, it mean sentence passive voice में चल रहा है और जब भी पैसिव वॉइस में किसी के द्वारा काम होता है तो हम हमेशा प्रीपोजिशन बाय लगाते हैं। A modest man take no pride dash his wealth, एक जो मध्यस्थ इंसान है उसको कभी घमंड नहीं करना चाहिए। किसमें घमंड नहीं करना चाहिए? इन his wealth, उसके अपने जो भी धन है उसके ऊपर उसे गर्व नहीं करना चाहिए। The man was staring dash the gift, जो आदमी जो था वो घूर रहा था। स्टेयर का मतलब घूरना, जैसे आप लोग कभी कभी ये होता होगा ना, जब आप बच्चे होंगे तो आप कोई खा रहा होता है टॉफ़ी चॉकलेट तो आप उसके ऊपर घूरते रहते हो, बिल्कुल वही क्वेश्चन है। तो जब भी किसी के ऊपर घूर रहे हो तो, तो हमेशा एट का प्रयोग करोगे। I came dash him in the market, मैं उसके साथ बाजार में आया, तो I came with him in the market. Thirty seven, a night robbers at night robbers broke dash his house, रात में डकैत उसके घर में ज़बरदस्ती घुस गए। अब देखो ब्रॉक के साथ मैंने अभी आपको सिखाया ना, ब्रॉक इनटू होता है ज़बरदस्ती अंदर घुस जाना।
We should respect our elders, हमें अपने से बड़ों का सम्मान करना चाहिए। इसे जो है आपको पैसिव वॉइस बनाना है। पैसिव वॉइस में मैंने क्या सिखाया कि जो भी आपका ऑब्जेक्ट होगा उसको सब्जेक्ट के जगह पे रखो और सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट की जगह पे, अर्थात आवर एल्डर्स। यहाँ पे मे-, मेरी टाइपिंग में एरर है, वैसे एल्डर्स भी लिखा हुआ तो कोई गलती नहीं है। एल्डर्स मैंने लिखा, चलो हेल्पिंग वर्ब शुड आया, फिर शुड लगा दो क्योंकि शुड का शुड ही लिखते हो। विल हो कट जाएगा, कुड कट जाएगा, यहाँ भी शुड लिखा हुआ, ये दोनों में से कोई एक होगा। शुड की मॉडल से उसका वर्ब की फर्स्ट फॉर्म बी। अच्छा देखो ऊपर नॉट तो नहीं लगा हुआ तो नीचे नॉट का तो कोई ज़रूरी नहीं, ये एलिमिनेट हो गया। Should be respected, our elders should be respected. Thirty nine, switch off the television, television को स्विच ऑफ कर दो। अरे समझ आ रहा है, लाइक जरूर ठोको, ऐसे खाली मत देखो। Switch off the television, television को स्विच ऑफ कर दो। तो ये इस तरह के सेंटेंस जो कि ऑर्डर देता है। देखो कैसे समझा, क्योंकि स्विच वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है और जो सेंटेंस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से शुरू होता है या तो वो किसी को ऑर्डर देता है या किसी को वो एडवाइस देता है। तो इस तरह के क्वेश्चंस का आप जब भी बनाओगे तो उसका पैसिव हमेशा लेट से शुरू करो जो ऑर्डर देता है। अगर वो एडवाइस देता तो आप should plus be plus V three लगाते, तो यहाँ पे राइट आंसर होगा let the television be switched off. We dash going to Delhi tomorrow, हम लोग कल दिल्ली जा रहे हैं। देखो गोइंग वर्ब की कौन सी फॉर्म है, फोर्थ फॉर्म है, यहाँ पे आर ही आएगा बिल्कुल क्योंकि बी प्लूरल है, आर चलेगा। विल के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है, बी यू के साथ वाज नहीं लगेगा, वी के साथ वर तो नहीं लगेगा, वर तो लग सकता था लेकिन यहाँ पे नहीं लगेगा। क्यों नहीं लगेगा, क्योंकि मैं टीचर हूँ, मैंने बोला नहीं लगेगा तो नहीं लगेगा, बात खत्म, ऐसा कुछ नहीं है। टुमारो, टुमारो का मतलब क्या होता है, आने वाला कल, और वा पास्ट का मतलब वाज वर। तो हम लोग कल दिल्ली गए थे तो इसके लिए यस्टरडे होना चाहिए था बीते हुए कल के लिए, तब मैं यहाँ पे वर लगाता, बट यहाँ पे ऐसा कुछ है नहीं तो मैं यहाँ पे लगाऊँगा आने वाले कल की बात हो रही, इसीलिए आर मेरा राइट होगा। They dash keep their promises, उन्हें अपना वादा निभाना चाहिए, तो they should keep their promises. 42 he dash the exercise by eight o'clock, उसे अपनी एक्सरसाइज जो है कंप्लीट कर चुका रहेगा 8 बजे तक। जब भी बाय आ जाए ना, और यहाँ पे समझना बाय अगर आ जाए और समय का बात हो रहा हो, टाइम का बाय लग करके, तो एकदम गांठ बांध लो, वह समय फ्यूचर की ही बात हो रही होगी। और इस तरह के सेंटेंस में ज़्यादातर 90% टाइम में जो है फ्यूचर परफेक्ट होता है, मतलब शैल विल फिर हैव फिर वर्ब की third form, he third person, he के साथ विल, विल के बाद हैव, हैव के बाद फिनिश्ड। हाँ, हैव वर्ब का फर्स्ट फॉर्म होता है, हैज वर्ब का पांचवा रूप, हैड वर्ब का दूसरा और तीसरा रूप। They work hard, they felt tired, वे लोग कठिन मेहनत किए, वे थक चुके होंगे। वर्कड यहाँ पे वर्ब का सेकेंड फॉर्म, फेल्ट यहाँ पे वर्ब का second form. They worked hard but felt, वे लोग कठिन मेहनत किए लेकिन थक गए। लेकिन कैसे थक गए? दे फेल्ट टायर्ड, वे लोग थका हुआ महसूस करते हैं, सो इसीलिए दे वर्कड हार्ड, इसीलिए वो कठिन मेहनत किए। ऐसा तो नहीं, दे वर्कड हार्ड उन्होंने कठिन मेहनत किया, सो इसीलिए दे फेल्ट टायर्ड, वो कठिन मेहनत की इसीलिए वो थके हुए महसूस कर रहे हैं। Option number C.
Your brothers dash stopped smoking, तुम्हारा भाई जो है क्या कर दिया, वह स्मोकिंग करना छोड़ दिया है। तो your brother was stopped, your brother, your brother has stopped, कैसे लगा दिया, स्टॉप्ड वर्ब की थर्ड फॉर्म है। इज वॉज के बाद हमेशा वर्ब की फोर्थ फॉर्म लगती है, डू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, हैज़ के बाद वर्ब की third form. Number 45, he said to me please wait till I return. अब इसको आपको इनडायरेक्ट स्पीच बनाना है तो इसमें बनाएंगे प्लीज़, प्लीज़ लग गया मतलब रिक्वेस्ट करा है, तो यहाँ पे देखो रिक्वेस्टेड किस में लगा हुआ, ऑर्डर्ड गलत, आस्क्ड गलत, आस्क्ड गलत, यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ही रिक्वेस्टेड मी टू। अब देखो जब भी इस तरह का सेंटेंस होता है जिसमें आप ऑर्डर, रिक्वेस्ट, एडवाइस देते हो तो कॉमा इन्वर्टेड कॉमा की जगह पे आप टू का इस्तेमाल करोगे। To wait till I first person, first person subject से बदलता है, यहाँ पे ही होगा और रिटर्न का पास्ट रिटर्न हो जाएगा। Our teacher ask don't waste your time. मुझे लग रहा है कि कुछ लोगों को नैरेशन नहीं समझ पा रहे होंगे। डोंट वरी गाइस, मैं आपको अभी पहले एक टेंस का वीडियो करा रहा हूँ। ल-, मैं अगर देखता हूँ तो वॉइस तो मैं करवा ही दूंगा, टेंस और वॉइस। अगर मेरे पास समय रहता है तो मैं आपको नैरेशन का भी वीडियो करवा के दे दूँगा। Our teacher ask don't waste your time, इसको आपको इनडायरेक्ट स्पीच में चूज़ करना है। हमारे शिक्षक ने कहा कि अपना समय बर्बाद मत करो। तो आवर टीचर आस्क्ड, जब भी इस तरह का सेंटेंस होता है जिसमें डोंट से शुरू होता है तो हम कॉमा इन्वर्टेड कॉमा की जगह पे नॉट टू का प्रयोग करते हैं। Not to waste your second person, second person object according. और जब आपका यहाँ पे our teacher ask first person है तो आप हमेशा यहाँ पे आवर का प्रयोग करो, मतलब फर्स्ट पर्सन का ही प्रयोग करो और यहाँ पे our time लिख करके सेंटेंस को सही कर सकते हो। Dash at a very high speed is dangerous, क्या करना बहुत ऊंची, बहुत ज़्यादा स्पीड में ये हानिकारक होता है। तो driving cars at a very high speed, driving ही क्यों लगाए सर, ड्राइव तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म होता है और कभी एक सेंटेंस का जो सब्जेक्ट होता है वह वर्ब का फर्स्ट फॉर्म नहीं होता है, इसीलिए आप इसे जब भी सब्जेक्ट बनाना चाहते हो तो इसमें आप I N G लगा दो और जब वर्ब में आप I N G लगा दोगे तो इसे हम जिरंड कहते हैं, इसीलिए यहाँ पे लिखेंगे driving at a very high speed is a very dangerous. This road dash to the hospital, ये जो रोड है ये कहाँ को जाती है, हॉस्पिटल को जाती है। तो देखो ये रोड, ये रोड क्या है, एक वचन है, सिंगुलर है, इसीलिए इसको सिंगुलर वर्ब लीड्स लग जाएगा to the hospital. I dash golf every every Monday morning. देखो इस सेंटेंस में क्या लगा हुआ, एवरी। एवरी मतलब क्या हो रहा है कि मैं प्रत्येक सुबह, सोमवार की सुबह मैं गोल्फ मैच खेलता हूँ। तो जब भी इस तरह का एवरी डे लग गया, मतलब जो आपकी हैबिट को बताता, जो आपकी आदत को बताता, वह सेंटेंस हमेशा सिंपल प्रेजेंट टेंस अर्थात वर्ब का पहला ना तो पांचवा फॉर्म यूज़ करता है, इसीलिए I play golf लग जाएगा। आई सिंग, आई प्लूरल वर्ब लेता है, इसीलिए आई के साथ प्ले लगाया, ही सी it रहता तो मैं सिंगुलर वर्ब लगाता। Did you dash Shreya, क्या तुमने श्रेया को देखा है?
देखा था, देखो डिड लगा हुआ है, did do does did याद रखेंगे, इसमें बहुत लोग कंफ्यूज कर जाते, do does did के बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाते, इसीलिए did you see Shreya हो जाएगा। Number 51, he climb dash the wall, वो चढ़ गया, कहाँ चढ़ गया, दीवार पर चढ़ गया। जब आप किसी वस्तु की सतह पर चढ़ गए हो, आप उसमें टच कर रहे हो, हमेशा प्रीपोजिशन ऑन का प्रयोग करोगे। He left for Kolkata this morning, वह कोलकाता के लिए इस सुबह रवाना हुआ है। Choose the correct sentence, she has already left for France, वह और पहले ही जा चुकी है फ्रांस के लिए। यही सेंटेंस सही है, ये क्यों गलती होगा इसका भी रीजन जानो। Will modals है, मॉडल्स के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती, she is already left, is के बाद वर्ब की फोर्थ फॉर्म लगता है। एक्टिव वॉइस में मे मॉडल्स है, मॉडल्स के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती, इसीलिए तीनों गलत हो गए। Choose the correct sentence, Columbus discovered America, बिल्कुल सही सेंटेंस है, ये डिस्कवर्ड वर्ब का सेकेंड फॉर्म है, सेंटेंस सिंपल पास्ट में चल रहा है, कोई इशू नहीं है, सेंटेंस बिल्कुल सही है। विल के बाद वर्ब की first form was Columbus was discovered, यहाँ पे बाय लगा दिया रहता तो थोड़ा सा मैं इसको सही मान लेता, लेकिन ये भी सेंटेंस गलत है। Doctor Mehta is an university professor, अब यहाँ पे गलती आपको ढूंढना है क्या है, यहाँ पे एन, यहाँ पे a, is university professor, is some university professor, ऐसा कुछ नहीं, ऑप्शन ए बी में से होगा। अभी जस्ट मैंने आपको रूल सिखाया, यूनिवर्सिटी में यू से स्टार्ट होता है, वॉवेल देख के आधी जनता ए को लगाएगा, एग्जामिनर बोलेगा रेस्ट ले ले तू अभी एक नंबर से, क्यों, क्योंकि यूनिवर्सिटी को हिंदी में लिखोगे तो य से होगा, य व्यंजन वर्ण है, इसीलिए अ यूनिवर्सिटी प्रोफेसर होगा। I speak Hindi and English but John, मैं हिंदी और इंग्लिश दोनों बोलता हूँ, लेकिन जॉन, लेकिन लग गया मतलब जॉन नहीं बोलता है, तो जॉन नहीं बोलता है तो जॉन एक लड़का है कि बहुत सारा लड़का है, एक लड़का है, सिंगुलर है तो इसको सिंगुलर वर्ब चाहिए ना, डोंट तो प्लूरल होता है, कट गया, डजेंट हो सकता है, नहीं बोलता है, यहाँ पे जॉन स्पीक्स तो गलत हो गया और डजेंट स्पीक्स ये भी गलत, क्यों पता है, क्योंकि अभी तुरंत बताने बताया मैंने कि do does did के बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है और यहाँ पे वर्ब की पांचवी फॉर्म लगी हुई, इसीलिए गलत, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। गाइज आपको अगर मेरा एक्सप्लेनेशन अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ गाइज आप लाइक जरूर करो। How long dash you French, तुम कितनी दिनों से फ्रेंच सीख रहे हो। जब इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं how long dash French, तो इस तरह का क्वेश्चन मतलब क्या है, तुम कितने दिनों से फ्रेंच सीख रहे हो। तो हैव you been learning का यहाँ पे इस्तेमाल करोगे कि तुम ये काम कब से कर रहे हो, मतलब पास्ट में भी शुरू किया, प्रेजेंट में भी चल रहा है और फ्यूचर में चलने की संभावना है, इसीलिए हैव you been learning लगाएंगे। Number 58, when it rained she dash an umbrella, जब वर्षा हुई वह क्या करके गई, वह एक छाता लेके गई। यहाँ पे देख पा रहे होगे रेंड लगा हुआ, रेंड वर्ब का कौन सा फॉर्म है, सेकेंड फॉर्म है। और जब एक सेंटेंस में पास्ट का एक भी वर्ब आ जाता है तो पूरा सेंटेंस पास्ट बनता है, ये चीज़ आप गांठ बांध लो। देखो will carry future की बात हो रही, एलिमिनेट होगा, कैरी वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है, ये भी एलिमिनेट हो जाएगा, कैरीड यहाँ पे वर्ब का सेकेंड फॉर्म है, इसीलिए राइट ऑप्शन आपका सी वाला हो जाएगा।
I have dash one rupee note, मेरे पास एक एक रुपये का नोट है। वन व से शुरू होता है, इसीलिए आप यहाँ पे आर्टिकल ए लगाओगे। नंबर सिक्सटी से स्टार्ट हो रहा है आपका कौन सा क्वेश्चन, लिटरेचर का। थोड़ी स्पीड में बढ़ा दे रहा हूँ क्योंकि इस वीडियो काफ़ी लेंदी हो जाएगा। One day Sebi was caught red handed by his ethics teacher. उसके सेबी एक दिन रंगे हाथ पकड़ा जाता है, कौन से टीचर्स के द्वारा, उसके एथिक्स के टीचर के द्वारा, नैतिक शिक्षा के। A snake is written by, a snake जो पोयम है आपके बुक का, इसे किसने लिखा है, इसे लिखने वाले डी एच लॉरेंस है। Kamala Das, my grandmother house, John Donne, sweetest love I do not go, Walt Whitman, song of myself. The price of the five inches gourd is, पाँच इंच की जो लंबी लौकी थी उसका कितना दाम था, तो उसका दाम था फाइव येन। जब वह पॉटर, पॉटर जो है वो जाके बेचता है, किसको बेचता है, वह क्यूरियो डीलर को, तो वो कितने बेचता है, फिफ्टी येन में। और क्यूरियो डीलर शॉप जो बेचता है वह बेचता है कितने में, सिक्स हंड्रेड येन में एक वेल्दी कलेक्टर को। Number sixty three, K K N Daruwalla is an dash poet. K K N Daruwalla कैसे पोएट है, इंडी, इंडो एंग्लियन पोएट है। के के एन दरुवल्ला के बारे में एक दो बात याद रखेंगे। के के एन दरुवल्ला का जन्म 1937 में होता है। ये Commonwealth poetry award, Sahitya Akademi award के विनर भी रह चुके हैं। ठीक है, इसके अलावा K K N Daruwalla short story writer भी है। How free is the press is written by, how free is the press को किसने लिखा है, how free is the press Dorothy L Sayers ने लिख रखा है। How free is the press के बारे में एक और ध्यान रखेंगे, Dorothy L Sayers first women है जो कि ग्रेजुएट हुई थी ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से। डोरोथी एल सायर बिल्कुल एक महिला है जो कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट हुई थी। Kamala Das remembers the happy days spent in sweet company of her. Kamala Das याद करती है उन खुशी के दिनों को जो वह बिताई थी, किसके साथ बिताई थी, वह अपने दादी माँ के साथ बिताई थी, grandmother. The snake met the poet near his dash. सांप मिलता है कवि से कहाँ पे, near the water trough. Sicily, Sicily एक, सिसिली एक जगह का नाम है जहाँ पे वह वॉल्केनो एरप्ट होता है जिसका नाम रहता है Etna. Carob tree, carob tree, carob tree, ये स्पेलिंग मिस है। कैरोब ट्री जो है वह एक यूरोपियन पेड़ है जो बिल्कुल उसमें फूल खिले रहते हैं और ये घटना जुलाई की रहती है। Number sixty seven, Negroes are the former dash of America. Negroes पहले अमेरिकन के क्या थे, स्लेव्स थे, वो गुलाम थे। Number sixty eight, Macavity disappears from the place of theft before the dash reach there. Macavity उस जगह से गायब हो जाती है जहाँ पे चोर, प्लेस ऑफ थेफ्ट जहाँ पे चोरी होती है, किसके पहुँचने से पहले, तो किसके पहुँचने से पहले, वहाँ पे पुलिस के पहुँचने से पहले वो गायब हो जाती है। Sebi bought a dash inch gourd from an old woman. Sebi कितने इंच बड़ी, कितनी बड़ी लौकी खरीदता है एक बूढ़ी महिला से, तो सेबी पाँच इंच की लौकी खरीदता है। Martin Luther King Junior belong to dash. Sebi पाँच इंच की लौकी टेन सेन में खरीदता है, जिसे बेचता कितने में, फिफ्टी येन में। ये पॉटर बेचता है, पॉटर सिक्स हंड्रेड येन में वेल्दी कलेक्टर को बेचता है। Martin Luther King Junior belongs to, Martin Luther King Junior कहाँ से बिलोंग करता है, यूएसए से। मार्टिन लूथर किंग जूनियर एक स्लेव्स Sorry guys. Dash led nomadic life, nomadic का मतलब घुमंतु। कौन घुमंतु जीवन बिताते थे? कुत्ते। अरे कुत्ते नहीं, सॉरी मैन, कुत्ते तो आज भी घुमंतु जीवन ही बिता रहे हैं। The place where the soldier would be buried should be treated as the part of dash after his death. वो जगह जहाँ पे सैनिक को दफना दिया गया उसे माना जाता, उसे क्या माना जाएगा, किस जगह की भूमि, तो उसे माना जाएगा इंग्लैंड की भूमि उसके मरने के बाद। जहाँ पे रूपर्ट ब्रुक कहते हैं जिस जगह पे मुझे दफना दोगे उसे मेरे मरने के बाद भी तुम क्या समझना कि इंग्लैंड की भूमि है। Who swears to save fire from the sin of forgetfulness, कौन शपथ खाता है कि मैं अग्नि को बचाऊंगा उससे जो अपराध हो रही है पाप की, उससे मैं बचाऊंगा। तो ये फायर हिम के के एन दारूवाला की ये लाइनिंग है। के के एन दारूवाला कहते हैं मैं अग्नि को इस चीज़ से पाप करने से मैं बचाऊंगा। T S Eliot Macavity the mystery cat, John Donne sweetest love I do not go, John Keats ode to autumn. The dash forgets its dead sometimes it leaves the dead body half burnt. कौन जो है भूल जाता है अपनी कर्तव्य को निभाना कभी कभार और बॉडी को अधजला छोड़ देता है, तो राइट आंसर होगा अग्नि। नानू काका वाज नैरेटर, नानू काका लेखक के कौन रहते हैं, तो मैटरनल अंकल रहते हैं, ये मैटरनल नहीं मैटरनल अंकल रहेंगे। A marriage proposal is a dash play, देखो यहाँ भी ए लगा हुआ है और अ वन एक्ट प्ले होगा, एक तरफा नाटक है। The soldier is a dash poem, soldier एक ऐसी कविता है, एक वॉर पोयम है। Our forefathers did not invent machinery, हमारे पूर्वज जो है, ये देखो डिड लगा, डिड का भी वन आया ना, हमारे पूर्वजों ने मशीनों का खोज नहीं किया, क्यों नहीं किया? Because this would have made us proud, क्योंकि वो हमें घमंडी बना देता, नहीं वो हमें क्या बना देता, this would have made us lazy, ये मशीन हम सबको आलसी बना देता। Kamala Das is an dash poetess, Kamala Das कहाँ की पोएट है? इंडियन पोएट है। कमला दास जी के बारे में थोड़ा सा एक बात याद जरूर रखना, यही जन्म में इनका भूल रहा हूँ। कमला दास जो है, सॉरी इंग्लिश के अलावा मलयालम की भी बहुत अच्छी ये पोएट रह चुकी है। कमला दास जो है, इसके अलावा इनकी जो पोयम जो होती थी वो ऑटोबायोग्राफिकल होती थी। इसके अलावा Kamala Das short story writer भी रह चुके हैं। Kamala Das short story writer और पोएट भी थे। मैकाविटी is called, Macavity को क्या कहा जाता है? हिडन पॉ कहा जाता है, छुपा रुस्तम। The poet in song of myself dash for himself, जो पोएट है सॉन्ग ऑफ my self के वॉल्ट विटमैन, वो अपने आप के लिए क्या करते हैं? सिंग्स फॉर हिमसेल्फ, खुद के लिए गाना गाते हैं। Sebis was dash interested in God, Sebi को क्या था लौकियों में पैशनेटली, पैशनेटली मतलब बड़ी शौकीन था वो उसको लौकियों की इकट्ठा करने में। इस काम को एफिमिनेट कहा जाता था पास्ट टाइम में, मतलब लड़कियों जैसा स्वभाव। Bharat is my home is an extract from the speech of Bharat is my home, ये छंद जो है ये किनकी भाषण से ली गई है? ये भाषण जो है डॉक्टर जाकिर हुसैन की लाइन से ली गई है। डॉक्टर जाकिर हुसैन आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन बताएंगे कब वो इंडिया के प्रेसिडेंट बने थे। John Keats is a poet of, John Keats कौन से पोएम के पोएट हैं? जॉन कीट्स जो पोएट है ये ऑड टू ऑटम के पोएट है। The soldier Rupert Brooke, snake, D H Lawrence, song of myself, Walt Whitman.
English is not our, English हमारी क्या नहीं है, मदर टंग नहीं है। हमारी ऑफिशियल लैंग्वेज तो इंग्लिश है ही है, but emotional language father tongue कुछ नहीं होता है। I have just taken the oath of loyalty to the, मैंने अभी तुरंत शपथ लिया है निष्ठापूर्वक निभाने का, किस चीज़ को, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। ये डॉक्टर जाकिर हुसैन कहते हैं कि मैं भारत के संविधान को निष्ठापूर्वक निभाने का शपथ लिया हूँ। A marriage proposal is written by, marriage proposal को किसने लिखा है, एंटन चेखव ने। Germany greed, a child is born, Pearl S Buck. India through a traveller's eye, H E Bates the earth लिख रखा है। Manohar Malgaonkar is an dash writer, Manohar Malgaonkar is an Indo Anglian writer. Dash is a direct presentation of imaginative reality on stage. कौन सी ऐसी चीज़ है जो कि सीधा प्रसारण होता है किसी भी, अ, काल्पनिक चीज़ों का स्टेज पे, तो ये राइट आंसर होगा drama. Next question number 90, I have a dream is a part of speech delivered by. जैसा कि अब अभी जान रहे होगे ना, अभी थोड़ा सा वेदर की चेंज की वजह से कोल्ड ज़्यादा मुझे परेशान कर रहा है, तो मे भी थोड़ी सी डिस्टर्बेंस हो रहा होगा, तो इसे इग्नोर करना और फोकस करो हमारी कंटेंट पे। I have a dream एक तरह का स्पीच है, इसे किसने डिलीवर्ड किया है, मार्टिन लूथर किंग जूनियर जी ने इसे डिलीवर्ड किया है। Number 91, a pinch of snuff is written by Manohar Malgaonkar. Number 92, the poem sweetest love I do not go is composed by, ये भी कौन हो जाएँगे, ये हो जाएँगे जॉन डन हो जाएँगे। Next 93, papa please tell this gentleman whom the dash belong to us और हिम। पापा प्लीज इस महानुभाव इंसान को बताइए कि यहाँ पे देखो हुम जो है रिलेटिव प्रोनाउन है, रिलेटिव प्रोनाउन ऑब्जेक्टिव केस की तरह यूज होता है कि ये ऑक्स मीडोज किसकी बात हो रही है, ऑक्स मीडो किसका है, इसका या हम लोगों का। A history of western philosophy, human knowledge, why I am not Christian, ये जो तीनों बुक है ये इसे किसने लिखा है, ये तीनों बुक जो है लिखा गया है बर्ट्रेंड रसेल जी के द्वारा। बर्ट्रेंड रसेल, अरे ये ऑप्शन क्या है, अरे सिट, ऑप्शंस मेरी मिस्टेक है, आप हटा दो ऑप्शंस को। इसमें जो है इसे पूछा गया है रिटर्न बाय कौन हो जाएँगे, बर्ट्रेंड रसेल। बर्ट्रेंड रसेल को 1950 में नोबेल प्राइज़ के लिए नोबेल प्राइज़ भी दिया गया था। हाँ, एक यहाँ पे मैं आपको एक क्वेश्चन के पीछे ले चलूँ, एक मिनट जी बिल्कुल। I have a dream ये जो स्पीच इन्होंने दिया था वो कब दिया था, 1963 में। इन्हें नोबेल प्राइज़ दिया गया था 1964 में और इनकी हत्या कर दी गई थी 1968 में मेम्फिस नाम के जगह पे। इन्होंने स्पीच दिया था कहाँ पे, वाशिंगटन डीसी में। कौन से जगह पे, लिंकन मेमोरियल हॉल में। Number 93, 94, 95। Nanu Kaka was the narrators. Nanu Kaka लेखक के कौन रहते हैं, मैटरनल अंकल रहते हैं। Next I dash myself, Nanu Kaka maternal का, हाँ, इस I dash myself to the service of this constitution में जो ये जो संविधान है उसको निभाने का मैं क्या लेता हूँ, आई प्लेज, मैं शपथ लेता हूँ myself. I have a dream is the dream for the freedom of, I have a dream जो है ये सपना है किसकी आज़ादी के लिए, तो ये सपना है नीग्रो जो है, जो अमेरिका में नीग्रो जनजाति रह रहे उसको आज़ादी दिलाने के लिए है।
The condition of the Negro was, जो नीग्रो है उनकी कंडीशन स्थिति क्या थी, अपीलिंग कष्टदायी थी। Who advocates non violent struggle, किसने अहिंसावादी स्ट्रगल को, संघर्ष को एडवोकेट किया, तो इसे Martin Luther King Junior, Martin Luther King Junior जो कि सिविल राइट एक्टिविस्ट भी रहते, ये भी चीज़ ध्यान में रखेंगे। Emancipation Proclamation was sign dash years ago. Emancipation Proclamation जो साइन किया गया कितने साल पहले, इसमें कुछ लोगों को आपको पता नहीं चलेगा, 50 साल पहले होता है। Score one score it means 20 years और 25 जा कितना होता है 100 year, 5 century, 1 century equal to 100, it means 500 year, decade means 10 और 50, ये दोनों तो सेम हो गया। यहाँ पे राइट आंसर होगा 5 scores year ago. Guys I hope आपको इंजॉय किए होंगे सेशन को। अगर आपने इंजॉय किया तो लाइक बटन को हिट करो, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करो। थैंक यू गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।